तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। जी हाँ, जितने भी कैंडिडेट्स हैं या एस्पिरेंट्स हैं वो चाह रहे हैं लॉ करना या करियर बनाना लॉ में, तो आपके लिए ये चैनल या platform है जिसमें सारी जानकारी कॉलेज, कोर्स, करियर की लॉ से रिलेटेड आपको मिलने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों में भी शेयर करना है ताकि उनका भी भला हो जाए। भाई आखिर दोस्त होते किस लिए। आज जो हम डिस्कस यहाँ करने वाले हैं वो बिहार के एनएलयू की बात कर रहे हैं। जी हाँ, पटना एनएलयू की बात कर रहे हैं, जिसका नाम क्या है, Chanakya national law university. Chanakya का नाम तो आप सभी ने सुना होगा, जिसने हाँ भारत के इतिहास में प्रधानमंत्री के रूप में, अखंड भारत के रूप में अपनी कल्पना करी थी और चंद्रगुप्त मौर्य को शासक बना दिया था। वैसे ही यहाँ पे सारी नीति निर्माण और पॉलिटिक्स के लिए, जी हाँ, लॉ के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन के लिए ये Chanakya national law university है, जिसे बहुत सारे बच्चे प्रेफर करते हैं। जी हाँ, इसकी पूरी डिटेल जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जिन पे हम डिस्कस यहाँ पे करेंगे। और अगर आप एडमिशन यहाँ लेना चाह रहे हैं, यानी कि आप प्रिपरेशन अच्छी कर रहे हैं CLAT में अच्छे मार्क्स लाने की, तो बिल्कुल आपको ये देखना चाहिए और दोस्तों में भी शेयर करना है। अदरवाइज अगर आपके अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं, रैंकिंग अच्छी नहीं है और आप किसी दूसरे इंस्टीट्यूशंस को चूज़ कर सकते हैं, जानना चाहते हैं क्या बेस्ट होगा आपके लिए, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी मिल जाएगा जिसको आप फिल करके जानकारी ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे Chanakya national law university. 2006 में स्टैब्लिश्ड हुआ ये यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ है, बोल सकते हैं हम इसको। बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, 17 सालों का एक्सपीरियंस ही अभी इनको हो पाया है अपनी इस फील्ड में, लेकिन धीरे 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 ही अपने आप को बड़ा करते जा रहे हैं, शुमार करते जा रहे हैं इस फील्ड में, और बहुत सारे बच्चों की फर्स्ट प्रेफरेंस ये होती चली जा रही है, खासतौर पर बिहार के आसपास, क्योंकि बिहार आप जानते हैं I S I P S O का गढ़ है, सबसे ज़्यादा बच्चे I S I P S Bihar से बनते हैं। तो अगला जो टारगेट है उनका लॉ प्रोफेशन में भी आने का है और अच्छे खासे बच्चे जो हैं यहाँ लॉ प्रोफेशन में अच्छा कर रहे हैं। सो बहुत सारी यहाँ पे आ, इन्होंने फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा के रखी है बच्चों के लिए, अलग-अलग हम डिस्कस करेंगे। 18 एकड़ का बहुत बड़ा कैंपस नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पे भी इन्होंने सारी सुविधाएं प्रोवाइड करा के रखी है। 2006 का एस्टैब्लिशमेंट है और न्याय नगर जो कि उन्होंने कॉलोनी का या जहाँ ये एस्टैब्लिश्ड है उसका नाम रखा है मिठापुर पटना में। इसके बाद यहाँ पे academic प्रोग्राम्स ये जो यूजी पीजी पीएचडी प्रोग्राम है वो कंडक्ट कराते हैं। हम देखें तो इंटीग्रेटेड 5 ईयर प्रोग्राम्स भी आपको बी एल एल बी के तौर पे ऑनर्स पे मिलेंगे। इसके अलावा L L M 2 year program और आप देखें तो पी एच डी भी ये कंडक्ट कराते हैं, जिसको आपको हाँ नेट के थ्रू देना होता है। मूट कोर्ट कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं बहुत सारे नेशनल इंटरनेशनल, ताकि बच्चों को और अच्छा बढ़ावा मिले इस चीज़ को लेकर। साथ ही साथ लीगल एड और अवेयरनेस प्रोग्राम में पार्टिसिपेशन के लिए यहाँ पर लिटरेसी कैंपसेस, वर्कशॉप्स और काउंसलिंग सेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात रिसर्च सेंटर्स की करें तो भाई यहाँ पे बहुत सारे रिसर्च सेंटर इनने स्टैब्लिश करके रखे हैं जो लॉ से रिलेटेड, चाइल्ड राइट से रिलेटेड, कॉन्स्टिट्यूशनल और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड कंडक्शन रिसर्च से रिलेटेड करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे लाइब्रेरी और रिसोर्स सेंटर भी उपलब्ध है। देखो यार, लॉ की फील्ड में होता यह है कि आपको रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, अलग-अलग रेफरेंसेस देखने होते हैं, उसके लिए आपके पास रिसोर्स होने चाहिए। जो लाइब्रेरी है इनकी जो मुहैया कराती है रिसोर्सेज को, ताकि बच्चों को अच्छा ग्रो कर पाए। कैंपस में फैसिलिटीज़ बहुत सारी हैं जो हम आगे डिस्कस कर भी लेंगे, जो सारी बेसिक फैसिलिटीज़ कहलाती है जो बच्चों को ग्रूम करने के लिए, इनके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होती है। CLAT प्रिपरेशन ये इंपॉर्टेंट है, जी हाँ, ये CLAT के बेसिस पे ही एडमिशन प्रोवाइड कराते हैं और यहाँ पे कंसोर्टियम में ये शामिल है जो यहाँ पे आपको लॉ कोर्सेज कंडक्ट कराएगा। Academic अचीवमेंट में आप देखेंगे तो हाँ भाई, यहाँ पे बहुत सारे नेशनल एंड इंटरनेशनल फोरम्स पे इन्होंने पार्टिसिपेट किया है, बहुत सारी जगह इन्होंने नाम अपना बना लिया है। एनआईआरएफ की रैंकिंग तो नहीं है, हालांकि ये नाम आने वाली India टुडे की रैंकिंग में पंद्रहवें नंबर पर रहे हैं। हाँ, west in Patna law college में, मतलब बिहार का नंबर वन इंस्टीट्यूशन की भी इनको रैंकिंग मिली है और मिलेगी, एनएलयू है, ऑब्वियसली बात है, फिर इससे अच्छा तो कोई संस्थान होगा नहीं ना लॉ की फील्ड में बिहार में। दूसरी बात हम यहाँ करें इनके कोर्सेज और फी की, सो भाई कोर्स ये five year integrated programme conduct कराते हैं B A L L B honours का, जिसकी फीस स्ट्रक्चर देखें आप तो डेढ़ से दो लाख रुपए एक साल की होती है। पाँच साल का ये प्रोग्राम है, आपको पता ही इंटू फाइव कर लेंगे तो आपकी कोर्स फीस निकल के आ जाएगी। एलएलएम प्रोग्राम अगर आप कर रहे हैं मास्टर ऑफ लॉ, जी हाँ, तो ये दो साल का प्रोग्राम है जिसकी फीस स्ट्रक्चर एक से डेढ़ लाख के करीब वन ईयर की है। और पीएचडी अगर आप कर रहे हैं डॉक्टर ऑफ फिलोसफी, हाँ लॉ में, तो वेरिएबल ये डिपेंड करती है आप किस स्पेशलाइजेशन में कर रहे हैं, चालीस हज़ार साठ हज़ार एक साल की फीस हो सकती है। सो ये कोर्सेज उनके फीस स्ट्रक्चर है। स्कॉलरशिप भी ये प्रोवाइड कराते हैं, बहुत सारे स्कॉलरशिप्स होते हैं, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाके जानकारी आप ले सकते हैं इनकी। इसके अलावा देखिए आप तो भैया ये merit cum means scholarship, state government की स्कॉलरशिप हो गया, नीड बेस्ड स्कॉलरशिप हो गया। इसके अलावा अगर आप कोई पर्टिकुलर स्पोर्ट्स में अच्छा करते हैं तो स्पोर्ट्स अचीवमेंट स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड कराते हैं और डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट जितने हैं उनके लिए भी स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करा देते हैं, जिनके क्राइटेरियाज अलग अलग हो सकते हैं। तो इनके प्लेसमेंट की बात कर ले भाई, तो प्लेसमेंट ये समय के साथ साथ सुधारते चले जा रहे हैं और अच्छा करते चले जा रहे हैं। जैसे आप देखें इन्होंने कंपेयर किया हुआ है दोनों ही सेशंस को दो हज़ार इक्कीस और बाईस के रिकॉर्ड्स इन्होंने बताए हुए हैं। यहाँ पे मीडियन पैकेज आप देखें बीबीए या बीए एलएलबी के प्रोग्राम्स में तो seven point five eight L P A जो है दो हज़ार इक्कीस के कैंडिडेट्स को मीडियन पैकेज थे। वहीं दो हज़ार बाईस के जितने बैच के बच्चे रहे उनको ten point ten percent, ten point ten L P A के आसपास जो है मीडियन पैकेज रहा है। अगर हम यहाँ टोटल स्टूडेंट्स देखें तो 138 थे 2021 के सेशन में, वहीं 127 बच्चे जो हैं वो थे 2022 के सेशन में। लेकिन प्लेसमेंट की बात करें तो पाँच ही बच्चे प्लेस हो पाए थे 2021 के सेशन में, वहीं यहाँ 112 बच्चों के प्लेसमेंट्स अभी तक हो चुके हैं 2022 के बैच के। तो भाई ये ये अपने आप को निरंतर वृद्धि कराते जा रहे हैं, अच्छा परफॉर्मेंस देते चले जा रहे हैं। और फैसिलिटी बात कर ले हम इंफ्रास्ट्रक्चर की या बाकी, तो यार देखो मूट कोर्ट हो गया जो लॉ के प्रैक्टिस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, और मैंने बात करी भी नेशनल इंटरनेशनल बहुत सारे मूट कोर्ट के कंपटीशन ये पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा लाइब्रेरी में रिसोर्स की इंपॉर्टेंस आप समझते ही हैं, क्योंकि रेफरेंसेस बुक्स और बहुत सारी चीज़ें चाहिए रहती हैं, तो लाइब्रेरी बढ़िया है। कैफेटेरिया आपके एंजॉयमेंट के लिए हो गया, स्पोर्ट्स भी फैसिलिटी वही होती है, जिम्नेशियम हो गया, medical facility, wifi campus, auditorium, classrooms, labs वगैरह, ये सारी आपके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि इस इंस्टीट्यूशन में बेसिक फैसिलिटी के तौर पे आपको मिल जाती है। हालांकि किसी भी इंस्टीट्यूशन में ये इंपॉर्टेंट ही है, इनके बिना तो कैसे ही ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो सकता किसी भी बच्चे का। सो ये इंपॉर्टेंट है। हम बात किसकी कर रहे थे? चाणक्य की। जी हाँ, Chanakya national law university Patna Bihar के एनएलयू के नाम से ये जानी जाती है और इम्पॉर्टेंट एनएलयूज़ में से एक है। अगर आप भी टारगेट कर रहे थे तो ये जानकारी आपके लिए ही थी, अदरवाइज दोस्तों में शेयर कर रहे हैं ताकि उनका भला हो जाए। और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। आपको बता दें आप नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी फिल कर सकते हैं, जिससे आप जानकारी अपनी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या हो उसकी ले सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.